मैंने सोचा था कि अब मैं आया हूँ, काफी समय बाद आया हूँ, तीसरी बार है, एक साल पहले आया था, फिर भारत जोडो यात्रा में आया और अब आया हूँ, मैंने सोचा था कि ग्राउंड पे काफी improvement होगा, मगर दुख की बात है, कि वो improvement नहीं हुआ camps में मैं community से मिला, उनके दिल की बात सुनी, दर्द आँखों से देखा, सुना और मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि नफरत और हिंसा से आगे कोई रास्ता नहीं बनेगा महबबत से भाईचारे से respect से solution निकल सकती है, बातचीत से solution निकल सकती है, मैं राजनेतिक बात करने नहीं आया हूँ, governor से हमारी बात हुई, हमने उनको बताया कि देखिए, जो भी हम कर सकते हैं, Congress Party कर सकते हैं, कर सकती हैं, मैं कर सकता है कि progress हो रही है, आखरी बात मैं कहना चाहता हूँ, और मैं प्रधानमंत्री से request करता हूँ, कि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, मनिपूर एक प्रदेश है, और प्रधानमंत्री को बहुत पहले visit करना चाहिए था, मगर मनिपूर को जरूरत है, कि हिंदूस्तान के प्रधानमंत्री यहां आएं, और जो यहां हो रहा है, उसको समझनी की कोशिश करें, और जनता की जो आवाज है, जनता का जो दुख है, दर्द है, उसको सुने, इससे बहुत फाइदा होगा, मनिपूर की जनता में confidence आएगी, तो मेरी request है, कि प्रधानमंत्री को यहां आणा चाहिए, मनिपूर की लोग भी चाहते हैं, शायद पूरा देश चाहता है, कि प्रधानमंत्री यहां आकर जनता की बात सुने, अंग्रेजी में भी बोल देता हूँ, I feel that it is important that the Prime Minister come here, listen to the people of Manipur, try and understand what is going on in Manipur, after all Manipur is a proud state of the Indian Union and it's very important that the Prime Minister, especially even if it wasn't a tragedy, even if there was no tragedy the Prime Minister should have come to Manipur and in this huge tragedy I request the Prime Minister to take one day, two days of his time and just come and listen to the people of Manipur it will comfort the people of Manipur and we are, as the Congress Party, ready to support anything that would improve the situation here. to take one day, three days of Manipur to the American and let them out. Today by the Manipur झाल झाल